क्या बिहार महागडवंदन में गाठ पैदा हो रही है? ये सवाल इसलिए उठ रहा है क्योंकि दो घटनाए एक साथ हुई है नीचे के सिपाही एक दूसरे पर वान चला रहे हैं और सिपा सलार चुप हैं इस चुपी के पीछे क्या है? वो बोल कर मामले को बढ़ाना नहीं चाहते या फिर चुप रहकर अपने सिपाहीों को शह दे रहे हैं हाजीर है आपका बिहारी पत्रकार नाम है मोहन कुमार इन्ने ओनने का नहीं यहां होगा ओनली बिहार आगे बढ़ने से पहले एक अपील अगर आप आरोप प्रत्यारोप से परे थोस विमर्स वाली खबरें और वीडियो देखना चाहते हैं तो कुइंट का मिंबर बनिए कैसे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर क्लिक कीजिए पहले जरा बिहार के सिक्षा मंत्री चंदर सेखर के उस बयान को सुन लीजे जिस पर हंगामा बर्पा है सिक्षा मंत्री ने राम चरित मानस के एक हिस्से को नफरत फैलाने वाला ग्रंत कहा तो सियासी सुर्मा आकरमन और बचाब दोनों मोड में आ गए एक तरफ आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष जगदाननसी ने उनका समर्थन किया है उन्होंने कहा कि पूरी पार्टी चंदर सेखर के साथ खड़ी है घबराने की जरूरत नहीं है वहीं इस मुद्दे पर आरजेडी के राष्ट्रे उपाध्यक्ष और पार्टी के वरिष्ट नेता सिवानन तिवारी ने सार्जनिक रूप से असमहती जाहिर की है चलिए अब इस बयान और पिछले कुछ राजनिती घटना क्रम से बिहार की मौजूदा राजनितिक इस्थिती और महागडवन्धन पर इसका क्या असर होगा उसको समझने की कोशिश करते हैं पहला रामचरित मानस पर टिपनी का महागडवन्धन में साइड इफेक्ट दिख रहा है घटक दल इसको लेकर आरजेडी पर हमलावर है धर्म की बात नहीं कर रहे हैं गटवंदन धर्म का पालन क्या हमारे नेता नितिश कुमार को गाली लोग दे रहे हैं राष्टे जनतादल के लोग और पूरी पार्टी मौन है इसको किस रुब में लोग लेंगे ऐसी स्तिति में भी कैसे इसको बरदास किया जा सकता है वहीं जेडियू मल्सी निरज कुमार के नेतिरित में उनकी पाटी के नेताओं और कारेकरताओं ने पटना में मानस पाठ किया कॉंग्रेस भी चंदर सेखर के बयान पर सवाल उठा चुकी है इन बयानों का महा गडवंधन पर क्या असर होगा इस सवाल के जवाब में वरिष्ट पत्रकार प्रवीन बागी कहते हैं कि गडवंधन पर इसका विल्कुल असर पड़ेगा और या दिख भी रहा है जिस तरह से जेडियू ने इसका मजबूती से विरोध किया है इससे साफ है कि जेडियू सिक्षा मंत्री के बयान से सहमत नहीं है जेडियू को लग रहा है कि इससे पूरे महागडवंधन की इमेज खराब हो रही है और खास करके नितीज कुमार की च्षवी को भी चोट पहुँचेगी दूसरा तेजस्वी की चुपी ये पहला मामला नहीं है जब आर जेडियू के किसी विधायक के बयान पर तेजस्वी ने चुपी सा दियो सुदाकर सी मामले को लेकर भले ही ते जस्पी ने इशारो इशारो में चेताबनी दी थी लेकिन जेडियू के विरोत के बाद भी कोई कारवाई नहीं हुई वही इस मामले में भी वो खामोश है इस पर वरिश्ट पत्रकार प्रवीन बागी कहते हैं कि ये सब सोची समझी रणीती के तहत हो सकता है जिस तरह से RJD नेत्रित्व खामोस है इससे लग रहा है कि इसके पीछे कुछ योजना चल रही है महागडवंधन सरकार के गठन के बाद से RJD के दो मंतरियों को इस्तीफा देना पड़ा है बिहार में 10 अगस 2022 को महागडवंधन सरकार बनी थी ठीक 22 दिन बाद ही कार्ती के सीहने इस्तीफा दे दिया था इसके बाद सुधाकर सीहने मंतरीपद से इस्तीफा दिया उन्होंने भरष्टा चार को लेकर अपनी ही सरकार के खिलाफ मोर्चा खुल दिया था वरिष्ट पत्रकार रवी उपाध्याय कहते हैं कि महागडवंधन सरकार बनने के बाद से आरजेडी से दो विकेट गिर चुके हैं तिसरा विकेट गिरने की कगार पर है वरिष्ट पत्रकार प्रमीन बागी कहते हैं कि अगर आरजेडी ने इस मुद्दे पर तुरंत कोई पहल नहीं की तो मामला बहुत गंभीर हो सकता है ये भी हो सकता है कि मुख मंत्री एक तरफा कारवाई करते हुए चंदर सेखर को मंत्री मंडल से बाहर कर दें इससे दोनों दलों में और दरार बढ़ेगी नितीश कुमार बिहार में समाधान यात्रा निकाल रहे हैं लेकिन इसमें भी सहयोगी दलों की सभभागिता न के बराबर दिख रही है इसे भी महागडबंदन में मन मुटाग की तरफ देखा जा रहा है वरिष्ट पत्रकार अवी उपध्धाय कहते हैं कि ये सिर्फ नितीश कुमार और उनकी पार्टी की समाधान यात्रा बनकर रह गई है बेशक वो कह रहे हैं कि ये सरकारी यात्रा है फिर तो सरकारी यात्रा में कैविनेट के अनसहयोगियों को भी होना चाहिए पाचवा, महागडबंदन सरकार बनने के बाद से नितीश कुमार बैकफूट पर नजर आ रहे हैं वो लगातार आलोचकों के निशाने पर हैं छप्रा सराब कांट के बाद बक्सर में किसानों का मुद्दा B.S.C. पेपर लीक और फिर अभियर्थियों पर लाठी चार्ज इन मुद्दों पर नितीश कुमार को भारी विरोत का सामना करना पड़ा है लेकिन नितीश कुमार के पास इन सब का कोई जवाब नहीं है जानकार मानते हैं कि इसकी सबसे बड़ी वज़ा है विधान सभा में संख्या बल के हिसाब से जेडियू का कमजोर होना प्रदेश में नितीश की पार्टी तीसरे नंबर पर है वहीं दूसरी वज़ा है राष्ट्रे इस्तर पर नाकामी नितीश दो हजार चौविस लोग सबाचुनाप से पहले बीजेपी के खिलाप विपक्षी नेताओं को एक जूट करने का प्लैन बना रहे थे लेकिन उस दिशा में अभी तक कुछ खास नहीं हुआ है ये तो हो गई महागडबंधन की बात अब जरा आपको बता दें कि मुख्य विपक्षी दल बीजेपी क्या कर रही है उसे तो बैठे बिठाए सरकार को घेरने का एक बड़ा मुद्दा मिल गया है बीजेपी एक तरफ चंदर सेखर के स्तीफे की मांग कर रही है तो दूसरी तरफ नितीज पर भी निशाना साध रही है वरिष्ट पत्रकार अभी उपाद्धाय कहते हैं कि आरजेडी ने पीछ तयार कर दी है अब भारतिये जनता पाटी को तै करना है कि वो इसे कैसे कैश करती है और इस मुद्धे पर किस तरफ से बैटिंग करती है बिहार में कावा कारिकरम में इस हफते बस इतना ही वीडियो आपको अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नए वीडियो की तुरंट जानकारी के लिए धंटी वजाईए